Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाऊंगी चिकन करी और आज की चिकन करी की रेसिपी थोड़ी सी अलग है। मतलब रेसिपी बहुत ज़्यादा अलग नहीं है, लेकिन हाँ इसको बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग है और काफ़ी टेस्टी बनने वाला है। आज मैं गांव के तरीके से चिकन बनाने वाली हूँ और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और बहुत ही आसान तरीके से। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस पर रखना है कढ़ाई या जिस भी बर्तन में हम बनाएंगे तो वो ले लेंगे। इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। गैस के फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और तेल को अच्छा गर्म होने देंगे। इसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे दो तेज़पत्ता, चार सूखी लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच जीरा। इन सबको हम हल्का सा ब्राउन होने देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये तीनों चीज़ें पक चुकी हैं और इसके बाद यहाँ पर डालना है इसमें प्याज। प्याज को मैं नॉर्मली इस तरह से सिलाई मतलब लच्छे में काट ली हूँ, जैसे गांव में डालते हैं ना इस तरह से काट करके। तो वैसे मैंने काट लिया है और ये लगभग 500 ग्राम प्याज है। मैंने ये छः से सात मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। प्याज को हम यहाँ पर भूनना है, हमें गलाना है। साथ में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ चार लहसुन के गांठ। अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो इसको स्किप कर सकते हैं। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है चिकन या मटन में लहसुन का गांठ। तो प्याज को हम पकने देते हैं और तब तक इधर हम अदरक, लहसुन और कुछ खड़े मसाले यहाँ पर मैंने लिए हैं, जीरा, काली मिर्च, दालचीनी, छोटी इलायची, ये सब जो भी हो आपके पास ले सकते हैं। तो इन तीनों को हम साथ में पीस लेंगे और साथ में यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि अच्छे से पीस जाए। खड़े मसाले हम वैसे भी डाल सकते हैं, लेकिन वो जब ग्रेवी में मुंह में आता है ना तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं यहाँ पर पीस कर डाल रही हूँ। तो यहाँ देखिए इन सारी चीज़ों का पेस्ट तैयार हो चुका है और प्याज हम चेक कर लेते हैं तो प्याज भी हल्का सा मतलब ब्राउन हो गया है। अभी थोड़ा सा इसको और भुनेंगे। तो ये देखिए प्याज काफ़ी अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें नमक, ताकि और थोड़ा सा ये जल्दी से गल जाए। और मेरा गला थोड़ा सा ना ख़राब हो रहा है क्योंकि मैंने ना दही खा लिया है और मौसम हो रहा है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ठंडा, क्योंकि तीन दिनों से यहाँ पर हमारे यहाँ बारिश काफ़ी ज़्यादा हो रही है और ऐसे मौसम में मैंने दही खा लिया, इस वजह से मेरा गला ना थोड़ा सा ख़राब हो रहा है। आवाज़ देख रहे हैं मेरे कैसी हो रही है, सो इग्नोर कीजिएगा। और यहाँ देखिए नमक मैंने डाल दिया है। इसके बाद यहाँ पर डाल देना है जो हमने लहसुन, अदरक और खड़े मसाले का पेस्ट बनाया था वो।
तो इसको भी डाल करके यहाँ पर मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसको दो मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज तो काफ़ी अच्छे से भून गया, लेकिन अभी गला नहीं है प्याज। तो प्याज को हमें गलाना भी है क्योंकि यहाँ पर हम काट के डाल रहे हैं ना तो थोड़ा सा इसको टाइम लगेगा गलने में। तो यहाँ देखिए दो मिनट हो चुका है इसको भूनते हुए, जो मतलब अदरक लहसुन का पेस्ट था उसको। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को लो करेंगे और यहाँ हमें डालना है कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पर हम तीन छोटी चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर। कुछ अलग से मैंने कोई मसाला इसमें ऐड नहीं किया, जो हम नॉर्मल खाते हैं सब्ज़ी में वही मसाला है। तो यहाँ देखिए तीन चम्मच ना धनिया पाउडर मैंने डाला है, दो छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, थोड़ा सा स्पाइसी बनाऊँगी मैं। आप जितना तक तीखा खाते हैं उतना डाल लीजिएगा। एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे दो छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा नहीं होता है, ये कलर के लिए मतलब होता है, कलर इससे बढ़िया आता है। आप लोग सोच रहे होंगे कि कितना मिर्च हम खाते हैं, तो जो तीखी वाली हमने डाला है ना दो छोटी चम्मच, तो उसी से ये तीखा होगा। जो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर होते हैं उससे तीखा नहीं होता है। यहाँ पर हम सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा सूखा सा लग रहा है, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला भी स्मूथ हो जाए। और पानी मतलब अभी हमें और ऐड करना है, इतने से कुछ नहीं होने वाला है। <clears throat> लगभग आधा कप इसमें पानी डालना है और ताकि मसाला भी स्मूथ हो जाए और जो प्याज है ना उसको भी हमें गलाना है, क्योंकि यहाँ पर हमने काट कर प्याज डाला है ना, तो पहले हम अच्छे से इसको गला लेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी मतलब इस तरह से डाल करके ना थोड़ी देर भूनते हैं और फिर डालते हैं, एक ही बार नहीं डालना है। तो दो बार करके मैंने इसमें पानी इसमें डाला है, टोटल आधा कप पानी। और ये देखिए मसाला काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो गया है और इसको ना लो फ्लेम पे ही मतलब अच्छे से भूनने देना है, पकने देना है मसाले को। जैसे जैसे ये पकेगा ना मसाला तो ये तेल ना ऊपर आने लगेगा, तेल छोड़ने लगता है इस तरह से देखिए। तो यहाँ देखिए ना प्याज काफ़ी अच्छे से गल गया ना, थोड़ा बहुत बचा है तो ये चिकन के साथ भी गल जाएगा, क्योंकि अभी हम इसको चिकन के साथ भी पकाएंगे मसाले को। तो अब यहाँ पर हम डाल देते हैं टमाटर। तो यहाँ मैंने चार बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, इसको भी इस तरह से मैंने काट लिया है छोटे छोटे टुकड़ों में।
तो दोनों ही चीज़ों को मैंने टमाटर को भी इसके साथ ही मिक्स कर दिया है और लो फ्लेम पे ही इसको पकने देना है ताकि अच्छे से गल सके, क्योंकि इसका पानी हमें अभी सुखाना नहीं है, इसी में हमें गलने गलाना है इसको। जो भी प्याज टमाटर के लच्छे से दिख रहे हैं। और थोड़ी देर इसको हम छोड़ेंगे, देखिए अपने आप ही तेल ना ऊपर आने लगेगा। जैसे अब चलाना छोड़ रहे हैं ना तो मसाला ना भून चुका है लगभग, बस ये गलाना इसको बाकी है। तो इसको हम यहाँ पर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देते हैं। और यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन लिया है और ये चिकन जो स्किन लगा हुआ आता है ना वो वाला है। तो ये अगर मिलता है ना तो यही वाला लीजिएगा, ये वाला ज़्यादा अच्छा लगता है, ख़ास करके मुझे भी ये वाला ज़्यादा पसंद है। अक्सर चिकन वाला चिकन का जो स्किन होता है वो हटा देता है बिल्कुल ही। तो ये हटाया नहीं है, इसको पहले गर्म पानी से अच्छे से वॉश करके उसके बाद जो मशीन आता है ना उससे ऊपर से जला देते हैं हल्का हल्का सा, जो भी बाल वगैरह एक्स्ट्रा हो तो वो जल जाए। और ये थोड़ा सा इसमें ना भुना वाला फ्लेवर जो आता है ना बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्किन वाला चिकन है और ये मुझे बहुत पसंद है। अगर ये वाला मिलता है तो मैं यही वाला मंगाती हूँ, जो स्किन हटा हुआ था वो वाला नहीं लेते हम। तो अगर आपको ये चिकन मिले ना तो आप यही वाला लाइएगा और इसका टेस्ट ना अलग होता है, काफ़ी अच्छा लगता है। क्योंकि इसको थोड़ा सा भूनते हैं ना ऊपर से, जो मशीन से थोड़ा सा जलाते हैं, उससे काफ़ी अच्छा भुना सा फ्लेवर आता है, स्मोकी सा। तो यहाँ पर देखिए मसाला पक चुका है और यहाँ हमने डाल दिया इसमें चिकन। अच्छे से इसको मिला देंगे। तो अच्छे अच्छे से इसको मसाले के साथ मिक्स कर देना है। और इस तरह का चिकन ना जल्दी मिलता नहीं, दुकान वाला इस तरह से नहीं देता है बना के, बहुत ही कम जगहों पर ही मिलता है। अगर आपको इस तरह से खाना हो तो आपको खुद ही उस तरह से बनाना पड़ता है। जैसे साबुत चिकन ला करके पूरा जब चिकन लाते हैं ना उस, उसको ही आप खुद से इस तरह से बना सकते हैं। ज़्यादातर दुकान वाले हटा ही देते हैं स्किन इसका ऊपर वाला। और यहाँ देखिए मैंने इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए पका लिया है। पहले ना पाँच मिनट तक इसको हाई फ्लेम पे भून, भूनना है चिकन को और उसके बाद लो फ्लेम पे ढक करके पकने देना है। तो यहाँ देखिए धीरे धीरे ये पानी छोड़ रहा है। अभी मैंने इसमें पानी नहीं डाला है बिल्कुल भी। और जैसे जैसे ये पकेगा ना ये काफ़ी ज़्यादा ये पानी छोड़ते जाते हैं क्योंकि चिकन का भी अपना ही पानी होता है मतलब वही छोड़ता है। चिकन में काफ़ी सारा पानी होता है। और यहाँ देखिए काफ़ी ग्रेवी जैसा बन गया है, इतना ही पानी छोड़ दिया है। लहसुन भी काफ़ी अच्छे से गल गया है। इसको पकाते हुए दस मिनट हो गया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो ग्रेवी तो काफ़ी ज़्यादा पहले ही ऐसे बन गया, आप वैसे भी रख करके खा सकते हैं, इसको नहीं डालना चाहते पानी तो। लेकिन थोड़ा सा एक गिलास पानी यहाँ पर मैंने ऐड किया है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसमें ग्रेवी चाहिए।
और इसको लो फ्लेम पे 10-12 मिनट के लिए और पका लेंगे। तो यहाँ देखिए 10-12 मिनट हो चुका है और चिकन काफ़ी अच्छे से पक गया है। और लास्ट में यहाँ पर हम डालेंगे धनिया पत्ता, लगभग एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ। और गैस ऑफ कर देना है, 10 मिनट ठंडा होने देंगे। इसके बाद इसको हम सर्व करेंगे। और देखिए यहाँ पर इसकी ग्रेवी काफ़ी बढ़िया बन के तैयार हुई है, काफ़ी अच्छे से गल चुकी है। इसका प्याज टमाटर जो भी था कहीं से कुछ भी नहीं दिख रहा है। और इसका चिकन का कलर देखिए कितना टेस्टी, कितना मज़ेदार दिख रहा है। तो इसको हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं, इसके बाद सर्व करेंगे। तो यहाँ पर लीजिए ये 10 मिनट ठंडा हो चुका है और यहाँ पर चिकन का कलर देखिए, टेक्सचर देखिए कितना मस्त आया है। और मैंने इसको देखा, आपने कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ इसमें नहीं डाला है, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ही बनाया है और बहुत ही मज़ेदार बना। मैं आपको क्या बताऊँ, इसका टेस्ट कितना अमेजिंग था ना कि आप इस तरह से बना कर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया बनता है। और ख़ास करके ये वाला जो चिकन था ना भुना वाला, इसकी वजह से ना इसके टेस्ट में ना और ज़्यादा चार चाँद लग गया है। काफ़ी अच्छा टेस्ट इसका, टेस्टी ये बना था। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।